Agarose gel electrophoresis ये क्या है? ये बेसिकली आपकी आ, आ, बिल्कुल आ, क्या है कि आपने एक इसमें जेल बनानी है, एक मैट्रिक्स बनाना है आ, जो आपका किसका बना हुआ होगा, जेल का बना हुआ होगा, किसका एगरोज का बना हुआ होगा। आपने एगरोज के पाउडर को मिक्स करना है टी ए ई बफर में या टी बी ई बफर में, दोनों में से किसी भी बफर में आप इसको मिक्स कर सकते हैं। मिक्स करने के बाद आपने क्या करना है कि आपने इसको अवन में, माइक्रोवेव में थोड़ी देर के लिए गर्म करना है। जब वो अच्छी तरह से बॉईल हो जाए और उसमें आपका सारा जो एगरोज का पाउडर है वो अच्छी तरह डिज़ोल्व हो जाए, तो इसका मतलब है कि आपकी जो जेल है वो अच्छी तरह डिज़ोल्व हो गई हुई है। अब आपने इसको क्या करना है, थोड़ी देर के लिए ऐसे four five to ten seconds आपने उसको थोड़ा सा शेक करना है ताकि वो थोड़ा सा कूल डाउन हो जाए। जैसे ही वो कूल डाउन हो जाएगा तो आपने उसमें थोड़ा सा डाल देना है फाइव माइक्रोलीटर और टेन माइक्रोलीटर्स आपने उसमें क्या डाल देनी है, डाई डाल देनी है। कौन सी डाई डालेंगे आप? इथीडियम ब्रोमाइड, जो क्या है बेसिकली जो वो डाई है आपकी जो आपको क्या दिखाएगी कि डीएनए कहाँ पर प्रेजेंट है। तो डीएनए को देखने के लिए आपने क्या करना है, एक डाई डालनी है, that is your ethidium bromide. Ethidium bromide डाल के आपने उसको थोड़ा Uh, क्या करना है कि आपकी कास्टिंग ट्रे में आपने उसको पोर कर देना है सारा का सारा। जब वो उसमें आप पोर कर दोगे तो आपने उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है ताकि वो अच्छी तरह से सॉलिडिफाई हो जाए और सेट हो जाए। जब आपकी जेल जो है वो सेट हो जाएगी, सॉलिडिफाई हो जाएगी रूम रूम टेम्परेचर पे पड़े हुए, तो सॉरी तो आपने क्या करना है कि आपने उसमें से कास्टिंग ट्रे को ओपन करना है, वहाँ से आपने उसके जो ब्लॉकर्स लगाए हुए हैं साइड पे उनको हटा देना है और हटा के आपने उसको क्या करना है, उसको टैंक में ले जाना है। जैसे जैसे आप उसको टैंक में ले जाओगे, जेल के टैंक में, तो टैंक में ले जाने के बाद आपने क्या करना है, आपने उसमें आ, अपना सैंपल्स को लोड करना है। सैंपल्स को लोड करने के बाद आपने वोल्टेज सप्लाई ऑन कर देनी है। वोल्टेज सप्लाई ऑन करोगे तो आपके पास क्या होगा कि डीएनए जो है वो माइग्रेट करना स्टार्ट कर देगा, डीएनए रन करना स्टार्ट कर देगा। हम Agarose Gel Electrophoresis को यूज़ करते हैं most of the times DNA और आरएनए के लिए, डीएनए और आरएनए को सेपरेट करने के लिए या डीएनए और आरएनए को विजुअलाइज करने के लिए कि आया क्या आ, हमारे जो प्रोडक्ट्स जो हमने बनाए हैं, चाहे वो पीसीआर के थे, चाहे वो डीएनए एक्सट्रैक्शन के थे या आरएनए के थे, तो क्या वो प्रोडक्ट्स आए भी हैं या नहीं आए। तो उन प्रोडक्ट्स को विजुअलाइज करने के लिए या उनको सेपरेट करने के लिए हम क्या करते हैं, हम Agarose Gel Electrophoresis करते हैं। पर अगर हमने क्या करना हो, अगर हमने प्रोटीन्स को सेपरेट करना हो तो प्रोटीन्स को सेपरेट करने के लिए हम SDS PAGE use करते हैं। That is another technique जो क्या है, पेज है that is known as polyacrylamide gel electrophoresis. वो भी जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस है पर वो हॉरिजॉन्टल नहीं होती, वो Vertical Gel Electrophoresis होती है। और प्रोटीन्स को सेपरेट करने के लिए हम क्या करते हैं, हम उसमें एसडीएस ऐड कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि एसडीएस प्रोटीन्स को डीनेचर कर देती है और उनमें नेगेटिव चार्ज ले आती है ले आती है जिसकी वजह से वो अपनी साइज़ के बेस पे सेपरेट हो जाते हैं। यहाँ तक सबको क्लियर है?
मैम इसकी भी आप वीडियो रिकॉर्ड करके देंगी ये जो लेक्चर हो।
यस यस अच्छा जी, अब हमारे पास क्या है कि हमें ये चेक करना है सबसे पहले तो कि डीएनए माइग्रेट किस स्पीड पे करता है। What is the rate of migration of DNA? DNA की माइग्रेशन का रेट क्या है? तो रेट क्या होता है कि जितना छोटा रेट डिपेंड बेसिकली किस पे करता है, डिपेंड करता है पोरोसिटी पे और डीएनए के साइज़ पे। तो पोरोसिटी जितनी ज़्यादा होगी, यानी कि पोर साइजेस जितने ज़्यादा होंगे, पोर साइज़ जितना बड़ा होगा, डीएनए उतना आसानी से मूव कर जाएगा और डीएनए का मॉलिक्यूल जितना छोटा होगा डीएनए उतना आसानी से मूव कर जाएगा। ये बिल्कुल वो बात है, खुली बड़ी सड़क होगी तो आपकी ट्रैफिक आराम से गुजरेगी, छोटी सड़कें होंगी, नैरो होंगी अगर रोड्स, तो क्या होगा, आपकी जो ट्रैफिक है वो उतनी ही हिंडर्ड जो है वो उसकी मूवमेंट होगी। इसी तरह यहाँ पर है कि जितने आपके पोर साइजेस जेल के बड़े होंगे उतने ज़्यादा डीएनए आराम से मूव कर जाएगा, जितना छोटा होगा उतना डीएनए जो है वो आराम से मूव नहीं कर पाएगा। तो पोरोसिटी किस पे डिपेंड कर रही होती है? पोरोसिटी डिपेंड करती है कंसंट्रेशन पे। आप एगारोज पाउडर की कंसंट्रेशन कितनी लेते हो, जितने ज़्यादा आप एगारोज की कंसंट्रेशन लोगे उतना छोटा पोर साइज़ बनेगा, जितनी कम आप एगारोज की कंसंट्रेशन रखोगे उतना ज़्यादा पोर साइज़ जो है वो बड़ा बनेगा। अब दूसरा हमारे पास जो फैक्टर आ जाता है वो आता है कि डीएनए का साइज़। तो डीएनए का साइज़ जितना बड़ा होगा उतना उसको गुजरने में टाइम लगेगा, जितना स्मॉल होगा उतना कम वो टाइम लेगा। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है Gel Electrophoresis का प्रिंसिपल। प्रिंसिपल क्या है कि डीएनए जो है वो सेपरेट होता है according on the basis of its size on the agarose gel, that is its support medium, जो उसका क्या होता है सपोर्ट मीडियम होता है। और रेट ऑफ माइग्रेशन जो है वो डिपेंड करता है स्मॉलर फ्रेगमेंट्स पे और लार्ज पोर साइज पे। तो जितना ज़्यादा लार्ज साइज होगा और जितने स्मॉल फ्रेगमेंट्स होंगे उतना माइग्रेशन का रेट ज़्यादा होगा। मटेरियल्स में हमें जब भी हमने Agarose Gel Electrophoresis परफॉर्म करनी है हमें क्या क्या चाहिए, हमें एगारोज पाउडर चाहिए, हमें टी ए ई या टी बी ई बफर चाहिए, हमें और हमें क्या चाहिए, इथीडियम ब्रोमाइड चाहिए। इथीडियम ब्रोमाइड क्या है, ये वो डाई है जो हमें डीएनए को विजुअलाइज कराएगी, फ्लोरेसेंट डाई होती है। जैसे ही हम इसको अंडर यूवी देखते हैं तो वहाँ जहाँ जहाँ पर डीएनए होता है वहाँ वहाँ पे फ्लोरेसेंस प्रोड्यूस होती है, क्योंकि इथीडियम ब्रोमाइड डीएनए के साथ बाइंड कर जाता है और वो जेल के साथ बाइंड नहीं करता, तो वो सिर्फ डीएनए के साथ बाइंड करता है। जब वो डीएनए के साथ बाइंड करता है तो फ्लोरेसेंस प्रोड्यूस करता, करता है after throwing UV light on it. जब हम उसके ऊपर क्या करते हैं, यूवी लाइट को गिराते हैं, बम्बार्ड करते हैं, तब। क्लियर। उसके बाद आ, हमें क्या चाहिए, हमें उसके साथ साथ हमें चाहिए बफर चाहिए, कोई टी बी ई भी हो सकता है, वो टी ए ई बफर भी हो सकता है, दोनों तरह के बफर हम यूज़ कर सकते हैं। बफर हमें क्यों चाहिए, ताकि एक तो जब वोल्टेज गुजर रहा होता है ना तो आपकी जो जेल है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, जेल गर्म हो जाती है, डीएनए डी नेचर हो सकता है। तो आपने इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए वो बफर है, पानी है, लिक्विड है, तो वो आपकी जेल को गर्म नहीं होने देगा, अंदर का मटेरियल आपका अपरेटस बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होगा। एक चीज़ तो इसलिए, और दूसरा फिर इसलिए ताकि बफर जो है वो आपकी पीएच को मेंटेन रखे, डीएनए को मेंटेन रखे, कहीं आपका डीएनए जो है वो जेल के अंदर रन करता हुआ डी नेचर ना हो जाए, डिग्रेड ना हो जाए। और अगर आपका डीएनए जो है वो डी नेचर या डिग्रेड हो जाएगा तो आप अपने स्पेसिफाइड प्रोडक्ट को ढूंढ नहीं सकोगे, तो आपको अपना आपका स्पेसिफाइड प्रोडक्ट नहीं मिलेगा। और अगर तो आपको चाहिए चाहिए किस लिए, आपके मीडियम को सपोर्ट करने के लिए। अपरेटस में आपको क्या चाहिए, आपको वेइंग बैलेंस चाहिए ताकि आप अगर उसको वे कर सको कि कितना वेट आपने उसका लेना है। आपको एक कॉनिकल फ्लास्क चाहिए, कॉनिकल फ्लास्क अभी मैं आप लोगों को आगे दिखाती हूँ कि किस तरह की होती है। कॉनिकल फ्लास्क चाहिए आपको, माइक्रोवेव ओवन चाहिए जिसमें आपने अगर उसको गर्म करना है। और उसके बाद आपको क्या चाहिए, जेल कास्टिंग ट्रे चाहिए, आपको इलेक्ट्रोफोरेसिस टैंक चाहिए, पावर सप्लाई चाहिए और जेल डॉक्यूमेंटेशन अपरेटस चाहिए। प्रोसीजर आपने क्या करना है, आपने वन ग्राम या टू ग्राम एगरोज को पाउडर को क्या करना है, फ्लास्क में ऐड करना है और उसमें क्या कर देना है, हंड्रेड एम एल तक टी बी बफर ऐड कर देना है। ये ऐड करने के बाद आपने क्या करना है, उसको बॉईल करना है फॉर टू मिनट्स और until all the agarose dissolve, जहाँ जब तक आपकी सारी की सारी जो एगरोज है वो डिजॉल्व नहीं हो जाती। हमें कैसे पता चलता है कि सारी की सारी एगरोज डिजॉल्व होगी है कि नहीं होगी, मैं अभी आप लोगों को आगे चल के बताती हूँ। आपने फिर क्या करना है, जब आपकी सारी एगरोज डिजॉल्व हो जाएगी तो आपने उसको क्या करना है, उसको थोड़ी देर के लिए ऐसे फाइव टेन फिफ्टीन सेकेंड्स के लिए थोड़ा सा उसको शेक करना है ताकि वो थोड़ी सी कूल डाउन हो जाए और फिर आपने उसमें इथीरियम ब्रोमाइड डाल देना। अगर बहुत ज़्यादा गर्म गर्म इथीरियम ब्रोमाइड डाल दोगे तो वो आपकी जो इथीरियम ब्रोमाइड है वो फिर ठीक नहीं रहती। तो आपने थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा उसको कूल करना है, ये ना हो कि आप उसको ज़्यादा कूल डाउन कर दो और आपकी जेल जो है वो आपकी फ्लास्क में सॉलिडिफाई हो जाए। नो, इतना कूल डाउन नहीं करना उसको। फिर क्या करना है, जब वो हल्की सी स्लाइटली कूल डाउन हो जाएगी तो आपने उसको क्या करना है, कास्टिंग ट्रे में पोर कर देना है। कास्टिंग ट्रे में पोर करने के बाद आपने उसमें कॉम्ब इंसर्ट कर देना है। कॉम्ब इंसर्ट करके आपने क्या करना है, आ, आपने उसको सेट होने के लिए रूम टेम्परेचर पे छोड़ देना है। फिर आपने अपने जो पीसीआर प्रोडक्ट्स या डीएनए का सैंपल जिसको भी आपने विजुअलाइज करना है या जिसको आपने सेपरेट करना है उसको आपने ट्रैकिंग डाई के साथ, that is ब्रोमोफिनॉल ब्लू, उसके साथ मिक्स करके आपने लोड कर देना है। लोड करने के बाद आपने साथ में एक लैडर लोड कर देना है और वोल्टेज सप्लाई ऑन कर देनी है। तब तक आपने उसको रन करते रहना है जब तक आपका जो लैडर है वो अच्छी तरह खुल नहीं जाता, पूरा खुल नहीं जाता, और जब तक आपके जो ब्रोमोफिनॉल ब्लू जो ट्रैकिंग डाई है वो एंड तक नहीं पहुंच जाती। ये एक हमारे पास लैडर है, इसको हम लैडर भी कहते हैं, इसको हम रेफरेंस भी कहते हैं, आप इसको कुछ भी कह सकते हैं। लैडर हमारे पास ऑलरेडी रेडीमेड होता है, बाहर से हमारे पास बना हुआ आता है। लैडर में होता क्या है, लैडर में नॉन साइज़ के सीक्वेंस सारे डले हुए होते हैं डीएनए के। तो जब आप अपना आ, अपना सैंपल डालते हो, लोड करते हो, साथ ही साथ आप क्या कर देते हो, एक रेफरेंस भी लोड कर देते हो। तो रेफरेंस आपको क्या बता देता है, आपके अपने जो आपका सैंपल था उसके साइज़ बता देता है जब आप उसको इसके साथ कंपेयर करते हो। तो ये चार्ट आपको गिवन है। इसी तरह वो जेल में ओपन होता है, आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है कि जो सबसे नीचे वाला बैंड, जो भी आपका जेल में सबसे नीचे वाला बैंड आएगा that is your two fifty base pair, वो टू फिफ्टी बेस पेयर्स का होगा। जो उसके बाद थोड़ा सा ऊपर जाकर आएगा चौथे नंबर पर, वो कौन सा होगा, वो थाउजेंड बेस पेयर का बैंड होगा। फिर इसी तरह जो ये नौवें दसवें नंबर पर आएगा वो फोर थाउजेंड बेस पेयर का बैंड होगा। तो आपको इस तरह पता चल जाएगा, आपने उसके साथ कंपेरिजन करके अपने साइज़ को मालूम कर लेना है कि आपका जो साइज़ है वो कौन सा है। ये आपका क्या है, इलेक्ट्रोफोरेसिस का जितना भी इक्विपमेंट है वो सारा है। ये आपका ये जेल टैंक है, ये कास्टिंग ट्रे है, ये कॉम्ब्स हैं, ये उसका लिड है टैंक का, टैंक के ऊपर लिड दे देना, और ये वोल्टेज सप्लाई है। ये आपकी क्या है, कास्टिंग ट्रे है। ये कास्टिंग ट्रे में आपने जेल लोड करनी होती है, जेल पोर करनी होती है सॉरी, और उसके अंदर क्या करना होता है, ये कॉम्ब इंसर्ट कर देना होता है। कॉम्ब बिल्कुल इस तरह से कॉम्ब होता है जैसे हम घर में अपने हेयर सेट करने के लिए कॉम्ब यूज़ करते हैं, बिल्कुल इस तरह से कॉम्ब होता है। इसको आपने क्या करना है, इसमें रख देना है। जब आप इसमें रख दोगे और जेल डाल दोगे तो क्या होगा कि यहाँ पे वेल्स बन जाएंगे। जहाँ जहाँ पे कोम्ब के आपको स्पाइक्स नज़र आ रहे हैं वहाँ वहाँ पे आपके जेल के अंदर क्या बन जाएंगे, वेल्स बन जाएंगे। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये कास्टिंग ट्रे थी, कास्टिंग ट्रे के साथ ये ब्लॉकेज लगा दिए। ब्लॉकेज लगाने के बाद अंदर वेल्स जो है वो इंसर्ट कर दिए। वेल्स इंसर्ट करने के बाद अब आपने क्या करना है, आपने ये बफर की रेसिपी है, टी बी ई बफर की रेसिपी जिसमें ट्रिस डाला हुआ है one zero eight gram, boric acid डालना है आपने fifty five point two gram, E D T A डालना है nine point three gram and deionized water डालना है अपने वन लीटर। ये करके आपने ten X T B A buffer बना के रख लेना है, जिसको आपने फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो यूज़ करते रहना है। ये एगरोज जेल है आपकी पाउडर फॉर्म में होती है। इस पाउडर फॉर्म की जो एगरोज है इसको आपने क्या करना है, ये conical flask, this is the conical flask, इस कॉनिकल फ्लास्क में डालना है। वे करके कॉनिकल फ्लास्क में डाल दिया। इधर से बफर आपने डालना है अपना हंड्रेड एम एल, इसको जेल को बना लेना है। हंड्रेड एम एल जब आपकी जेल बन जाएगी, ये देखें इधर से आपका एगरोज पोर कर रहे हैं, ये आपका जेल एगरोज पोर करने के बाद आपने इसमें बफर ऐड कर दिया। अब आपने इसको क्या करना है, आप जब इसको थोड़ा सा हिलाएंगे तो आपके पास ये ऐसा सा सोल्यूशन आएगा जिसमें ऐसे दानेदार पार्टिकल्स होंगे इस तरह, ठीक है, ग्रेनी पार्टिकल्स आपको नज़र आ रहे होंगे। आपने इसको तब तक गर्म करते रहना है, आपने इसको तब तक हीट करना है जब तक ये बिल्कुल क्लियर सोल्यूशन नहीं आ जाता आपके पास। आपने इसको ओवन में रख देना है। माइक्रोवेव ओवन में रखने के बाद आप क्या करेंगे, आपने ये देखना है उसको एक मिनट के बाद निकाल के कि क्या उसमें कुछ वाइट वाइट कुछ जेली लाइक मटेरियल है कि नहीं है। अगर उसमें जेली लाइक मटेरियल अभी भी मौजूद है तो इसका मतलब है कि आपके जो एगरोज है वो अच्छी तरह से डिजोल्व नहीं हुई। आपने इसको और हीट करना है अनटिल कि आपका सारा जेली लाइक मटेरियल और सारे फिशेज फिशेज ऐसे स्लाइमी स्लाइमी सब्सटेंसेस सारे ख़त्म हो जाएँ, बिल्कुल क्लियर सोल्यूशन बन जाए। तो आपने क्या करना है, उसको ओवन में से निकाल लेना है। हार्डली टू मिनट्स लगते हैं, या अगर बहुत ज़्यादा आप जेल प्रिपेयर कर रहे हो, बहुत ज़्यादा यानी कि क्वांटिटी में है तो थ्री मिनट्स लग जाएंगे, पर ओवरऑल वन वन पॉइंट फाइव और टू मिनट्स लगते हैं, जेल अच्छी तरह से डिजोल्व हो जाती है। अब आपने क्या करना है, इसको थोड़ा सा कूल डाउन करके इसमें टू माइक्रोलीटर्स आपने या फाइव माइक्रोलीटर्स क्या डाल दिया, इथीडियम ब्रोमाइड डाई डाल दी। डाई डालने के बाद इसको आपने हिला के क्या कर दिया, ये देखें कास्टिंग ट्रे में लोड कर दिया। कास्टिंग ट्रे में पोर कर देने के बाद आपने क्या करना है, इसको सेट होने के लिए छोड़ देना, रूम टेम्परेचर पे ये सेट हो जाएगी। बिल्कुल इस तरह से जैसे आप लोग घर में जेली बनाते हो। जेली बनाने के लिए आप क्या करते हैं, आप उसको डिज़ोल्व कर लेते हैं, गर्म कर ले, गर्म करके अच्छी तरह से डिज़ोल्व होगी तो आप उसको थोड़ी देर रूम टेम्परेचर पे रख देते हो या फ्रीज़र में रख देते हो सेट होने के लिए। पर हमने क्या करना है, हमने यहाँ पर इसको रूम टेम्परेचर पे सेट होने के लिए रख देना है। जब आपने इसको सेट कर दिया, जब वो अच्छी तरह सॉलिडिफाई हो जाएगी तो आप देखोगे कि वो मिल्की मिल्की कलर की हो जाएगी, इस तरह से milky, it will not be transparent any more, ये ट्रांसपेरेंट नहीं रहेगी, क्या हो जाएगी, मिल्की हो जाएगी। अब आपने क्या करना है, बहुत एहतियात से इसमें से कोम जो है वो बाहर निकाल लेना है। ये आपने कॉम बाहर निकाल लिया। ज़रूरी नहीं है कि आप इतने जहाँ यहाँ पर इन्होंने बहुत सारे कॉम्स इंसर्ट किए हुए हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप चार पांच कॉम्स इंसर्ट करो, ये डिपेंड करता है आपने कितने सैंपल्स लोड करने हैं। जितनी स्पाइक्स हैं उतने ही वेल्स हैं यहाँ पर बने हुए, तो हर वेल में आप एक सैंपल लोड कर सकते हो। तो आपको एक ही कॉम्ब इनफ होता है सैंपल्स लोड करने के लिए, क्योंकि आपके सैंपल्स कितने होते हैं, पाँच दस पंद्रह बीस, इतने इतने सैंपल्स जो हैं वो आराम से एक जेल में रन हो जाते हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है कि आप इतने सारे कॉम्स को इंसर्ट करो, तो आप एक कॉम भी इंसर्ट करके अपना काम कर सकते हैं। अब आपने क्या करना है, बहुत एहतियात से कॉम को रिमूव कर देना है। कॉम को रिमूव कर दोगे, ऐसे खींच लेना है उसको बाहर, देखो जेली में से बाहर निकल आएगी ना चीज़ आराम से आपके, आपने कॉम को बाहर निकाल देना है। और क्या करना है, उस कास्टिंग ट्रे को जेल समेत उठाकर ये इलेक्ट्रोफोरेटिक टैंक में ले आना है। टैंक में लाकर आपने क्या करना है, इसमें बफर डाल देना है। बफर इतना डालना है कि आपकी जो जेल है वो अच्छी तरह से सबमर्ज हो जाए, वो अच्छी तरह से उसमें डूब जाए आपके बफर में, जेल अच्छी तरह से डूबी हुई होगी। अब आपने क्या करना है कि बहुत आहिस्ता आहिस्ता बहुत एहतियात के साथ, ये ब्रोमोफिनोल ब्लू ट्रैकिंग डाई है, आपने अपने हर सैंपल को ब्रोमोफिनोल ब्लू के साथ मिक्स करना है अलग अलग। मिक्स करने के बाद आपने इसको क्या करना है, इस तरह से इसमें लोड करते जाना है वेल्स में। वेल्स में आप वन बाय वन एक वेल में एक सैंपल लोड करना है, ये याद रखें, ठीक है। आपने आराम आराम से इसको लोड करना है। लोड कर जब सारा आपका लोड हो जाएंगे सारे सैंपल्स, तो आपने क्या करना है, वोल्टेज सप्लाई ऑन कर देनी है। ये वोल्टेज सप्लाई लगी हुई है, आपने इसको वायर्स को कनेक्ट कर देना है, वोल्टेज सप्लाई ऑन हो जाएगी और आपके जो जेल है वो रन करना स्टार्ट कर देगी। ये देखें पहले वेल्स ये ऊपर है और उन वेल से नीचे सैंपल यहाँ तक पहुँच गए, यहाँ से यहाँ तक आ गए। तो अभी और ज़्यादा आप इसको रन करेंगे तो जेल जो है वो और ज़्यादा रन हो जाएगी, डीएनए और ज़्यादा नीचे तक आ जाएंगे। जो नीचे की तरफ है यानी कि वो कौन सी साइड है, वो पॉजिटिव, वो एनोड होता है, और ऊपर की साइड जिस तरफ हम वेल्स रखते हैं वो कैथोड होती है। कैथोड पे हमेशा नेगेटिव चार्ज होता है, एनोड पे हमेशा पॉजिटिव चार्ज होता है, और चूंकि डीएनए पे नेगेटिव चार्ज होता है इसलिए वो कैथोड से परे जाता है और एनोड की तरफ अट्रैक्ट होता है। तो कैथोड से रिपेल होगा, एनोड को अट्रैक्ट करेगा, तो एनोड की तरफ आपका सारा का सारा डीएनए जो है वो जाएगा। पर वो क्या होगा, आहिस्ता आहिस्ता अपने साइज़ के अकॉर्डिंग जो है वो सेपरेट होता जाएगा। ये आपका क्या था साथ में, ये आपका एक लैडर था जो आपने लैडर इसमें लोड किया हुआ था वेल में। अब आप देख सकते हैं कि जो आपके सैंपल्स आए हैं वो किसके पैरेलल आए हैं, वो इस वाले के पैरेलल आए हैं। और अब आपने क्या किया, इसको चार्ट के साथ कंपेयर कर लिया। जब आप इसको चार्ट के साथ कंपेयर करोगे तो आपको पता चलेगा कि सबसे नीचे से जो तीसरे नंबर का बैंड है जो आपको लैडर बता रहा है वो बैंड आपका थ्री हंड्रेड बेस पेयर का है। तो आपको पता चल गया कि आपके जो सैंपल हैं वो भी किस साइज़ के हैं, वो भी थ्री हंड्रेड बेस पेयर के साइज़ के हैं, क्योंकि एक सेम uh, साइज़ के जो सैंपल्स हैं, सेम साइज़ का जो डीएनए है वो पैरेलल बैंड्स पे आते हैं, वो कभी भी ऊपर नीचे नहीं आते, तो वो हमेशा सामने सामने एक दूसरे के आते हैं। ये आपकी स्टेनिंग जेल के बारे में बताया है कि आपने किस तरह से जो है वो स्टेन करना है। हम क्या करते हैं, हम सिर्फ इथीडियम ब्रोमाइड डाल के उसको स्टेन कर लेते हैं एंड that is enough, आपको अलग से स्टेन करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। अब आपने क्या करना है, आपने जेल को उठाना है, जेल को उठा के किस पे ले जाना है, जेल डॉक सिस्टम पे ले जाना है, जो वहाँ से आपकी यूवी लाइट आती है, यूवी लाइट आएगी आपको जो आपके डीएनए है वो विजुअलाइज हो जाएगा, वो नज़र आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो हमने जेल यहाँ पर यूवी डॉक सिस्टम के ऊपर रखी है, उसके बाद हमारे पास ये इमेज आई है और इस इमेज ने हमें ये बता दिया कि ये हमारे डीएनए के सैंपल से, चूँकि हमें पता है कि हमने किस वेल में कौन सा सैंपल लोड किया था। ठीक है, आपने अपने वेल्स को ऊपर नंबर भी दे देना होता है, जैसे कि यहाँ पे नंबर दिया गया है। और ये लैडर था, लैडर को भी आपने मेंशन कर देना है कि कौन सा कितने बेस पेयर का बैंड है, और उससे आपने अपने पीसीआर प्रोडक्ट को बता देना है कि यहाँ पर जो पीसीआर प्रोडक्ट है वो 500 बेस पेयर्स का शो हो रहा है। इसी तरह ये एक और जेल की इमेज है जिसमें आप देख सकते हैं ये ऊपर वेल्स थे गढ़े, और यहाँ से आपका जो जेल है, जो आपका डीएनए है वो यहाँ तक रन किया है, यहाँ तक पहुँच गया आपका डीएनए। कंक्लूजन क्या है इसका कि वन परसेंट Agarose Gel हमने यूज़ करते हैं किसके लिए, 500 बेस पेयर के पीसीआर प्रोडक्ट तक के भी प्रोडक्ट्स को सेपरेट करने के लिए। और सिग्निफिकेंस इसकी क्या है कि इसको हम जीनोटाइपिंग में, क्लोनिंग में जो है वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं।
मैम ये थ्योरी से रेलिवेंट ही था।
Okay, so S D S PAGE क्या है आपकी? S D S PAGE page है जिसको हम क्या कहते हैं, पॉलीएक्रिलामाइड Gel Electrophoresis. ये भी क्या है, Gel Electrophoresis है बिल्कुल जैसे अभी हमने हॉरिजॉन्टल Gel Electrophoresis की, इसमें क्या डिफरेंस है, ये Vertical Gel Electrophoresis है। उसमें आपकी जेल लेटी हुई थी, बिल्कुल पैरेलल टू अर्थ थी। इसमें क्या है, आपकी जेल खड़ी हुई होगी, जेल ऐसे रन होती है कि वो खड़ी हुई होती है। ठीक है, तो इसको हम Vertical Gel Electrophoresis भी कहते हैं। इसमें हम एगरोज नहीं यूज़ करते, बल्कि हम इसमें क्या यूज़ करते हैं, इसमें हम पॉलीएक्रिलामाइड यूज़ करते हैं। तो पॉलीएक्रिलामाइड जो है वो एक और एगरोज की तरह का ही मटेरियल है जो पॉलीमराइज हो जाता है, पॉलीमराइज होकर ऐसे जेल वाली, जेल बिल्कुल जेल की तरह ही, वो एगरोज की जेल की तरह ही लगता है। वो जब सॉलिडिफाई होता है तो ऐसे जेल बन जाती है आपकी। आपने इसमें क्या करना है, सिंपल पॉलीक्रिलामाइड Gel Electrophoresis भी होती है, S D S polyacrylamide gel electrophoresis भी होती है। जो S D S polyacrylamide gel electrophoresis होती है वो बेसिकली हम लोग करते हैं प्रोटीन्स के लिए, क्योंकि एस डी एस क्या है, एक डीनेचरिंग एजेंट है।
और एक डिटर्जेंट है। SDS बेसिकली क्या है, एक डिटर्जेंट है, sodium dodecyl sulphate, it's a detergent, ये डिटर्जेंट है। और क्या है, ये डीनेचरिंग एजेंट है। ये आपकी प्रोटीन्स को, जिसको भी आप सैंपल में विजुअलाइज करना चाह रहे हो या जिसको आप सेपरेट करना चाह रहे हो, वो सारी की सारी प्रोटीन्स को SDS क्या करता है, डीनेचर कर देता है और सारी की सारी पे नेगेटिव चार्ज ले आता है, जिसकी वजह से आपकी जितनी भी प्रोटीन्स हैं वो सारी की सारी चार्ज टू मास रेशियो के बेस पे सेपरेट होती हैं। चार्ज तो सब पे सेम हो गया क्योंकि सब पे नेगेटिव चार्ज हो गया, तो वो मास के बेस पे क्या हो जाती है, सेपरेट हो जाती हैं। जो जितनी ज़्यादा हैवी प्रोटीन होगी वो उतना ऊपर रहेगी, जो जितनी लाइट प्रोटीन होगी, कम वेट होगा जिसका, वो उतनी नीचे आएगी। क्लियर? तो ये होती है आपकी SDS PAGE. अब SDS PAGE के लिए हमारे पास जो आ, हमने जो जेल यूज़ करनी है, वो हमने ऑलरेडी आप लोगों को मैंने अभी बताया कि वो कौन सी है, वो पॉलीक्रिलामाइड है। इसमें हम स्टार्च, एगरोज या एगर जेल को यूज़ नहीं करते, हम इसमें पॉलीक्रिलामाइड को यूज़ करते हैं। पॉलीक्रिलामाइड क्या है, आ, दो चीज़ों का मिक्सचर से हम पॉलीक्रिलामाइड जेल बनाते हैं, जिसमें क्या होता है, एक तो होता है हमारे पास एक्रिलामाइड और दूसरा होता है बिस एक्रिलामाइड। एक्रिलामाइड और बिस एक्रिलामाइड आपस में जब क्रॉस लिंक हो जाते हैं या इनका स्ट्रक्चर बना हुआ है, आपस में क्रॉस लिंक होकर क्या बनाते हैं, जेल बना देते हैं, जेल की कंसिस्टेंसी इनके जेल का स्ट्रक्चर बना देते हैं। अब प्रोटीन्स माइग्रेट कैसे होती हैं? प्रोटीन्स माइग्रेट जो हैं वो अपने ओवरऑल चार्ज टू मास की रेशियो पे सेपरेट होती हैं। चूँकि SDS हमने ऐड किया हुआ है तो SDS से क्या होता है, जैसे आप ये लोग यहाँ पर देख सकते हो कि पूरी की पूरी प्रोटीन पहले ऐसी थी, SDS डालने के बाद वो ऐसी सीधी होगी, वो डीनेचर भी हो गई है और पूरी के ऊपर पे नेगेटिव चार्ज आ गया है। तो अब क्या हो गया, चार्ज तो सारी प्रोटीन्स का सेम हो जाएगा, तो सिर्फ मास ही डिफरेंट रह जाएगा। तो हम इससे मास के बेस पे अपनी प्रोटीन्स को अलग अलग सेपरेट कर सकते हैं। अब होता क्या है कि जैसे आपने एक वेल में लोड किया एक सैंपल, दूसरे वेल में दूसरा सैंपल, तीसरे वेल में तीसरा सैंपल, और एक में आपने लैडर लोड कर दिया, तो आपकी प्रोटीन का जो भी साइज़ होगा वो आप रेफरेंस के साथ या लैडर के साथ मेजर करके कंपेयर करके निकाल सकते हो कि आपकी प्रोटीन का साइज़ क्या है। जिस तरह हमारे पास डीएनए के ladder already available ready to use मिलते हैं हमें मार्केट से, इसी तरह हमें प्रोटीन्स के लैडर्स भी मिलते हैं जो हमारे पास ऑलरेडी पड़े हुए होते हैं, हम मार्केट से उनको परचेज़ कर लेते हैं। इसका प्रोसीजर क्या है, सबसे पहले हम इसका प्रिंसिपल पढ़ लेते हैं। The solution of proteins to be analysed is first mix with SDS and anionic detergent which denature secondary and tertiary structures and applies a negative charge to each protein in proportion to its mass. Procedure इसका क्या है कि denatured SDS protein mixture with a coloured dye और स्टेन, जैसे कि ब्रोमोफिनॉल ब्लू ही हो गया जिसको हम ट्रैकिंग डाई भी कहते हैं। For tracking is loaded at the top of a gel. Electric field imposed within the gel using electrodes attached to a power supply. इसमें भी हमने इलेक्ट्रोड्स और पावर सप्लाई सारा कुछ उसी तरह है। प्रोटीन्स एंड डाई, सिर्फ इसमें डिफरेंस क्या है इसमें डिफरेंस आपकी जेल जेल का है कि जेल आपकी पॉलीक्रिलामाइड है, एगारोज नहीं है, और जेल आपकी वर्टिकल है, और जेल को बनाने का प्रोसीजर डिफरेंट है। जेल के अंदर इसमें दो तरह की हमने जेल्स बनानी होती हैं SDS में, एक होती है स्टैकिंग जेल, एक होती है रिजॉल्विंग जेल। पहले हम स्टैकिंग जेल डालते हैं, फिर हम रिजॉल्विंग जेल। पहले हमने जब जेल अपनी बनानी है तो जेल बनाने के लिए पहले हम रिजॉल्विंग जेल डाल लेते हैं, ऊपर स्टैकिंग जेल डालते हैं। पर वेल्स में जो सबसे पहले जब चीज़ें, जब आपकी प्रोटीन सेपरेट होती हैं तो वो ऊपर से नीचे को सेपरेट होती हैं, तो ऊपर पहले स्टैकिंग जेल होती है, नीचे क्या होती है, रिजॉल्विंग जेल होती है। तो इसमें सिर्फ प्रोसीजर डिफरेंट है, बाकी वर्किंग सारी की सारी ऑलमोस्ट सेम है। इसमें हम कौन कौन से बफर्स यूज़ करते हैं, इसमें हमने ट्रिस बफर यूज़ करना होता है अप्रोप्रिएट पीएच का, इसमें हमने SDS डिटर्जेंट यूज़ करना होता है किसके लिए, ताकि हमारी जो प्रोटीन्स है वो डीनेचर हो सके। हमने हमने इसमें बीटा मरकैप्टो मरकैप्टो इथेनॉल यूज़ करना होता है एज अ रिड्यूसिंग एजेंट, जो क्या करता है, रिड्यूस करता है आपकी प्रोटीन्स को। और हमने इसमें ग्लिसरॉल यूज़ करना है ताकि हमारा जो सैंपल है वो इजीली वेल के अंदर चला जाए। ये क्या होता है, ये डेंसिंग एजेंट होता है जो आपके सैंपल्स को डेंस कर देता है, आपके सैंपल्स को वे कर देता है। तो वेट कॉज करने के लिए आप क्या करते हो, ग्लिसरॉल ऐड करते हो। ग्लिसरॉल थिक होता है, डेंस होता है, जिसकी वजह से आपका सैंपल डायरेक्टली वेल के अंदर जाता है, वेल से इधर उधर नहीं जाता। यही आपने ग्लिसरॉल जो है वो आपने horizontal Gel Electrophoresis में भी यूज़ किया था, वो ब्रोमोफिनॉल ब्लू के साथ मिक्स किया हुआ होता है। ब्रोमोफिनॉल ब्लू तो सिंपली आपकी ट्रैकिंग डाई है। ये होती है आपकी जेल, ये वर्टिकल जेल ऐसे खड़ी हुई होती है बिल्कुल नीचे आपने टैंक में इसको रखा हुआ होता है और ऊपर से आप क्या करते हो, इसको इलेक्ट्रोड के साथ अटैच कर देते हो। ऊपर की तरफ को आप नेगेटिव इलेक्ट्रोड रखते हो, नीचे की तरफ पॉजिटिव इलेक्ट्रोड रखते हैं। जो नेगेटिव इलेक्ट्रोड होता है वो कैथोड होता है, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड आपका एनोड होता है। तो आपकी जो प्रोटीन्स हैं चूंकि वो नेगेटिवली चार्ज हो जाती हैं SDS की वजह से, तो सारी की सारी किधर को आती हैं, नीचे की तरफ को, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ को आती हैं। ऊपर जो आपने स्टैकिंग जेल डाली हुई होती है उसका मकसद क्या होता है कि आपने दो तरह की जेल्स प्रिपेयर करके क्यों डालनी होती है, इनमें सिर्फ कंसनट्रेशन का डिफरेंट होता है, डिफरेंस होता है। स्टैकिंग जेल आप इसलिए डालते हो ताकि आपकी सारी की सारी जो प्रोटीन्स हैं जो डिफरेंट साइजेस की हैं वो एक जगह पर पहले इकट्ठी हो जाएँ, स्टैक हो जाएँ एक दूसरे के ऊपर नीचे स्टैक हो जाएं, एक जगह पे इकट्ठी हो जाएं, फिर वो इजीली सेपरेट हो जाएं रिजॉल्विंग जेल में। और नीचे वाली जेल जो आपकी रनिंग जेल या उसको आप रिजॉल्विंग जेल भी कहते हो। अब यहाँ पर हमारे पास रेसिपी है कि आ, हमने जो रेसिपी डालनी है वो कौन कौन सी जो डिसकॉन्टिन्यूस जेल है उसमें स्टैकिंग जेल में आपकी जो जेल की कंसंट्रेशन होती है वो फोर परसेंट एक्रिलामाइड होता है और one twenty five millimolar tris H C L जो ट्रिस है आप वो डालते हो, ट्रिस बफर डालते हो इसमें। इसकी पीएच कितनी रखते हो, सिक्स पॉइंट एट पीएच रखते हो और SDS उसमें पॉइंट वन परसेंट डलता है। जो रिजॉल्विंग जेल होती है वो वो आप टेन परसेंट एक्रिलामाइड रखते हो, वो ज़्यादा आपकी कंसनट्रेटेड जेल होती है जो आपकी रिजॉल्विंग जेल होती है, इसको सेपरेटिंग जेल भी कहते हैं। और इसमें जो आप ट्रिस डालते हो, ट्रिस बफर डालते हो, वो फोर ट्वेंटी फाइव मिली मोलर का डालते हो, पीएच आपने एट पॉइंट एट रखनी होती है, point one percent S D S डालते हो। रनिंग बफर जो है जिस जो रन करना है, जैसे हमने टी आई बफर डाला था उसमें आ, जेल के टैंक को फिल करने के लिए Agarose Gel में, इसी तरह इसमें भी हमने टैंक को फिल करने के लिए एक बफर डालना है, that is known as running buffer. वो बफर आपका क्या होता है, 25 मिलीमोलर ट्रिस बेस बफर होता है, जिसमें 192 मिलीमोलर ग्लाइसिन होता है, पीएच 8.3 होती है और उसमें भी 1% SDS ऐड किया हुआ होता है। इन सारे के सारे बफर्स की मैं आपको रेसिपी जो है वो नोट करवा दूंगी, आप लोग वो लिख लीजिएगा। स्टैकिंग जेल की याद रखें पीएच 6.8 होती है, जो ट्रिस होता है, सॉरी जो आपकी रिजॉल्विंग जेल है उसकी पीएच 8.8 होती है और जो आपका रनिंग बफर है उसकी पीएच आपकी 8.3 होती है। तो आपने ये सारे के सारे बफर्स जो हैं वो प्रिपेयर करने होते हैं और सारे के सारे बफर्स की पीएच जो है वो इंतहाई एहतियात से चेक करनी होती है। अगर आपकी पीएच में थोड़ा सा डिफरेंस होगा, अगर इधर उधर हुई पीएच, तो आपकी जो जेल है वो अच्छे से रन नहीं करेगी। स्टैकिंग जेल की कंसंट्रेशन अब ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बताया कि वो कम होती है और उसकी पीएच भी कम होती है। स्टैकिंग जेल का पर्पस क्या होता है? To concentrate all the proteins in the sample into a thin band at the top of the resolving gel, makes it possible to use a dilute sample. तो हम इसका स्टैकिंग जेल का पर्पस क्या होता है, ताकि आपकी सारी की सारी जो प्रोटीन जो, जो भी आपने सैंपल लोड किया है जिस भी प्रोटीन का, वो अच्छी तरह से एक जगह पे कंसंट्रेट हो जाए। अदरवाइज वो स्कैटर स्कैटर होता है, एक जगह से इकट्ठा स्टार्ट नहीं होता रिजॉल्व होना। तो हम उसको स्टैकिंग जेल का पर्पज़ ये होता है कि ताकि आप सारी की सारी प्रोटीन्स को एक जगह पे इकट्ठा स्टैक करवा लें। फिर आपका पर्पज़ क्या होता है रिजॉल्विंग जेल का, ताकि आप सारी की सारी प्रोटीन्स को जो उनके साइज़ के बेस पे सेपरेट कर लें। ओवरऑल प्रोसेस कैसा होता है आपका, इस तरह से होता है कि ये देखें, ऊपर से आपने इसमें अब, अ, वेल्स के अंदर लोड करना है, अपना सैंपल लोड करना है और आपका जो, अ, जेल है वो रन करना स्टार्ट कर देगी from top to bottom. Advantage क्या होता है इसका कि रैपिडली एंड चीपली मेजर है molecular weights with an accuracy of about 5%, और इसकी एक्यूरेसी भी ठीक होती है और रैपिड होता है और चीप है SDS PAGE करना। इतना इसमें कोई, अ, आपको बहुत हैवी केमिकल्स और बहुत ज़्यादा, अम, एक्सपेंसिव केमिकल्स यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और, अ, it can determine trace amounts of impurities in a sample. इसको हम, अ, ट्रेस, um, अमाउंट्स में जितने भी इम्प्योरिटीज़ अगर सैंपल में प्रेजेंट है तो वो भी देखने के लिए, अ, यूज़ कर सकते हैं। अब हमने क्या करना होता है कि जो आपके SDS PAGE जब हो जाता है तो SDS PAGE run होने के बाद आपने उसको डाई करना होता है। इसमें आपको जेल को डाई करने की ज़रूरत होती है, तो आपने जेल को उठा के कमेसी ब्रिलियंट ब्लू की डाई में लेके जाना है, उसकी स्टेनिंग करनी है। स्टेनिंग करने के बाद आपने उसको डी स्टेनिंग सोल्यूशन में लेके जाना है। डी स्टेनिंग सोल्यूशन में लेके जाने के बाद फिर आपने क्या करना है, इसको, अ, जेल डॉक सिस्टम पे you, under UV आपने इसको देख लेना। अंडर यूवी आप इसको देखोगे तो आपके पास ये नज़र आ जाएगा। ये प्रोटीन के सैंपल्स यहाँ पर ये सिर्फ दो लोड किए थे, जो सिर्फ ये हल्के हल्के से बैंड्स नज़र आए हैं, बहुत हल्की इंटेंसिटी आई है। इसका मतलब है कि जो आपका सैंपल था उसमें आपकी प्रोटीन की कंसंट्रेशन बहुत ही ज़्यादा कम है। और ये आपके पास लैडर था, लैडर, अ, सबसे नीचे से ऊपर की तरफ आते जाएँ तो ये वाला जो बैंड है वो कोई 150 किलो डाल्टन के करीब का है। तो आपका जो साइज़ है ये वो भी क्या है, 150 किलो डाल्टन के करीब है। क्लियर?